ALLAHABAD UNIVERSITY की CUT OFF आ चुकी है, यानी कि Allahabad विश्वविद्यालय की पहले राउंड की आपकी CUT OFF आ चुकी है। पहली CUT OFF आपके पास है कि कौन कैंडिडेट पहली CUT OFF के बाद एलिजिबल होंगे, कौन से कैंडिडेट अब उनको सीट मिल जाएगी। खैर इसके बाद अभी और आपकी CUT OFF आती जाएंगी, दूसरी CUT OFF, तीसरी CUT OFF, चौथी CUT OFF, जब तक आपकी सीट नहीं फुल हो जाती तब तक आपको CUT OFF मिलती रहेंगी। मैं आपको बताने वाला हूं कि अब आगे क्या करें, अब आगे मुझे क्या करना होगा, इस CUT OFF के बाद अब मुझे आगे क्या करना चाहिए, क्या करना होगा, कहीं कोई चीज मैं मिस ना कर जाऊं, तो ये वीडियो आपके उसी पॉइंट को dedicated है। चैनल को अभी सब्सक्राइब करके जुड़े जिससे कोई भी अपडेट आपसे मिस ना हो, ALLAHABAD UNIVERSITY के एडमिशन रिलेटेड कोई भी पॉइंट आपसे छूटे ना। साथ में आने वाले फ्यूचर में जो भी आपके लिए Allahabad विश्वविद्यालय के लिए जो भी अपडेट होंगी वो भी आपको मिलती रहेंगी। चलिए मैं आपको एक एक करके सारे पॉइंट बताता हूं। देखिए जो भी प्रोसेस मैं आपको बताऊंगा ये सभी के लिए एप्लीकेबल है, किसी की CUT OFF आई है नहीं आई है, बीकॉम की आई है, सबकी आ जाएगी, कुछ घंटों में सबको मिलने वाली है आपकी CUT OFF, तो बिल्कुल भी परेशान मत होइए, कभी भी आ सकती है और जैसे आएगी इस चैनल पर आपको बताया जाएगा। डिस्क्रिप्शन में दिए गए टेलीग्राम ग्रुप पर आपको बताया जाएगा, सूचित किया जाएगा, वहां स्टूडेंट रहते हैं वही काफी चीजें रिवील कर देते हैं, तो मुझे कुछ चीजें बताने की आवश्यकता ही नहीं होती। तो चलिए आपको बताता हूं। सबसे पहले क्या है कि आपको क्या करना होगा, अपने डॉक्यूमेंट रेडी रखने होंगे। सबसे पहले तो स्टूडेंट आपको क्या करना होगा, अपने डॉक्यूमेंट रेडी रखने होंगे। कौन से डॉक्यूमेंट? आपको आपके पास आपकी मार्कशीट होनी चाहिए टेंथ और ट्वेल्थ की, उसका सर्टिफिकेट होना चाहिए। अब सर्टिफिकेट नहीं आते हैं तो सर्टिफिकेट के बारे में सोचने की आवश्यकता नहीं है। जो पुराने चावल हैं, जो पहले दसवीं बारहवीं किए हैं कई साल पहले, तो वो अपना सर्टिफिकेट देंगे क्योंकि उनके पास सर्टिफिकेट पहले सर्टिफिकेट मिलता था। फिर इसके बाद क्या है कि इसके बाद इसके साथ ही आपको देना होगा, यहाँ पर टीसी देना होगा, माइग्रेशन देना होगा, गैप सर्टिफिकेट देना होगा। यदि आप टीसी या माइग्रेशन में से कोई एक रखते हैं तो आप एक भी दे सकते हैं, माइग्रेशन है तो टीसी की आवश्यकता नहीं है। उसके साथ ही आपको कास्ट सर्टिफिकेट देना होगा, जो कि ईडब्ल्यूएस के जो कैंडिडेट हैं उनको ईडब्ल्यूएस देना होगा, बाकी ओबीसी एससी एसटी वालों को कास्ट सर्टिफिकेट देना है। फिर उसके साथ ही जो यूआर कैटेगरी के हैं उनको कुछ नहीं देना है, जो कि अनरिजर्व्ड वाले हैं जिनको ईडब्ल्यूएस का लाभ नहीं मिल सकता है वो कुछ नहीं देंगे, कोई सर्टिफिकेट नहीं। उसके साथ ही आपको Aadhaar card, anti ragging undertaking for TC and migration, ABC ID, ABC ID के लिए मैंने आपको बताया था कैसे क्या चीजें करना है। ये वीडियो समाप्त होगी तो एबीसी आईडी की वीडियो आपको फिर से मिल जाएगी। यदि आपने एबीसी आईडी फॉर्म फिल करते टाइम नहीं दिया था, नहीं आप जनरेट किए थे, तो एबीसी आईडी नंबर आपको कैसे जनरेट करना है वो जब ये वीडियो खत्म होगी तो आपको लास्ट में मिल जाएगा, या फिर आप जाके सर्च करोगे तब भी आपको मिल जाएगा, चैनल पर प्लेलिस्ट में ही पड़ा हुआ है। फिर उसके साथ ही क्या है कि छब्बीस मैंने उसमें स्पेशली ALLAHABAD UNIVERSITY के लिए आपको बनाने के लिए बोला था, क्योंकि क्या है कि Allahabad विश्वविद्यालय का अलग से एबीसी आईडी बनता है। वीडियो खत्म होगी जैसे ही तैसे ही बिल्कुल एंड तक देखोगे तो उसके बाद वो वीडियो आपको एंड स्क्रीन पर दिखाई देगी, उस पर आप टैप करेंगे पहुंच जाएंगे। उसके साथ ही क्या करना होगा कैंडिडेट, ये डॉक्यूमेंट आपके पास होने चाहिए। उसके बाद आपका रजिस्ट्रेशन होगा और अपलोडिंग फॉर डॉक्यूमेंट, आपको अपना डॉक्यूमेंट अपलोड करना होगा। रजिस्ट्रेशन करोगे, डॉक्यूमेंट अपलोड करोगे, कल से होगा, मैं सिखाऊंगा सब कुछ, स्क्रीन पर बताऊंगा, दिखाऊंगा, जो भी हो सकेगा वो मैं आपके लिए करूंगा। तो क्या है कि कल से आपको रजिस्ट्रेशन करना है फिर से, और उसके साथ ही आपको डॉक्यूमेंट को अपलोड करना है। और कब तक कर सकते हो, शाम के दो बजे तक, दो बजे तक ही आप कर सकते हो, दोपहर बोल सकते हो, दोपहर के दो बजे तक ही ये प्रोसेस आप कर सकते हो।
29 तारीख को 2 बजे तक कर सकते हो। 26 से लेके 29 तारीख को 2 बजे के पहले आप रजिस्ट्रेशन और अपलोडिंग फॉर डॉक्यूमेंट वाला जो प्रोसेस है उसको कंप्लीट करोगे। उसके बाद क्या होगा, उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। 30 तारीख को शाम के 5 बजे के पहले जो आप अपना डॉक्यूमेंट अपलोड किए हैं उसका वेरिफिकेशन होगा और आप पे करोगे फी। कौन सी फी? अपने उस कॉलेज की फी पे करोगे। जो आपकी बची हुई फी रहेगी वो आप पे करोगे। कुछ फी आपको देना होगा, अभी ही देना होगा, ऑनलाइन करते टाइम ही आपको क्या होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद ही आपको पे करना होगा। तो वो सारी चीजें जैसे ही ओपन होती हैं आपको बताया जाएगा। बाकी तो आपको समय के साथ सब कुछ पता चलता जाएगा। जुड़े रहो इस चैनल से, सब्सक्राइब करके जुड़ो, कोई भी अपडेट मिस नहीं करना चाहते हो अपने फैमिली मेंबर के फोन में सब्सक्राइब करवाओ, जहां पर भी करवा सकते हो करवाओ। ज्यादा से ज्यादा वीडियो को लाइक करो जिससे ज्यादा से ज्यादा रिकमेंडेशन आपके पास पहुंचती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, love you all, नमस्कार।